नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है आप सभी का Jagu Bhaiji defence academy के यूट्यूब चैनल पर। Army ki tyari करने वाले मेरे सभी युवा भाइयों को जय हिंद जय भारत। चलिए दोस्तों, आज का सेशन शुरू करते हैं। आज हम डिस्कशन करने वाले हैं army science mock test series. जी हां दोस्तों, army science mock test series discussion करने वाले हैं। टेस्ट सीरीज नंबर 14 आज हम डिस्कशन करेंगे। 13 मॉक टेस्ट सीरीज मैं आपको करवा चुका हूं, कम से कम मैं आपको 100 मॉक टेस्ट सीरीज करवाने वाला हूं। तो चलिए बिना देरी के आज का ये सेशन शुरू करते हैं। सेशन हमेशा की तरह बहुत ही शानदार होने वाला है, इसलिए क्लास अंत तक जरूर देखें। सबसे पहला question, question नंबर 1 आपसे पूछा गया है, मसूड़ों से रक्त स्राव को कौन सा विटामिन रोकता है? question नंबर 1 आपसे पूछा गया है, मसूड़ों से रक्त स्राव को कौन सा विटामिन रोकता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करें। Option A vitamin A, option B vitamin B, option C vitamin C, option D vitamin D. तो इस question का सही जवाब होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आपका सही होगा, विटामिन सी। मसूड़ों से जो रक्त स्राव होता है उसको कौन सा विटामिन रोकता है? Vitamin C. अब यहां एक question आपसे पूछा जा सकता है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका नाम, रासायनिक नाम क्या है? एस्कोर्बिक अम्ल। एक question और पूछा जाता है कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आपका आंसर क्या रहेगा? स्कर्वी। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं, question नंबर 2। question नंबर 2 आपसे पूछा गया है, थैलेसीमिया एक आनुवंशिक रोग है जिससे प्रभावित होता है। आपसे question ये पूछा गया है कि थैलेसीमिया एक आनुवंशिक रोग है, इसके कारण क्या प्रभावित होता है? ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए रक्त, ऑप्शन बी फेफड़े, ऑप्शन सी हृदय, ऑप्शन डी गुर्दे। तो इस question का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए आपका सही होगा रक्त। जी हाँ दोस्तों, थैलेमी-, थैलेसीमिया एक आनुवंशिक रोग है, इससे रक्त प्रभावित होता है। रक्त के अंदर आरबीसी नहीं बन पाती है। क्या नहीं बनते हैं? आरबीसी नहीं बनते हैं। आरबीसी की कमी से रक्त की मात्रा कम हो जाती है, उसको बार-बार रक्त चढ़ाना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट question, question number 3। Question number 3 आपसे पूछा गया है, किस हार्मोन की कमी के कारण बौनापन रोग हो जाता है? बौनापन, ड्वार्फिज्म, किस हार्मोन की कमी के कारण बौनापन रोग हो जाता है? Option A GH hormone, option B LH hormone, option C STH hormone, option D FS hormone. तो इस question का सही जवाब होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए आपका सही होगा जीएच हार्मोन। जीएच हार्मोन की कमी के कारण ड्वार्फिज्म, बौनापन रोग हो जाता है। अब आपके दिमाग में question ये उठने वाला है कि सर जीएच हार्मोन किस ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है? तो जीएच हार्मोन किस ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है? पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित होता है। किस ग्रंथि के द्वारा? पीयूष ग्रंथि के द्वारा स्रावित होता है। अब एक इंपॉर्टेंट question और बनता है यहां कि मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? question क्या पूछा जाता है? मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो आपका आंसर रहेगा पीयूष ग्रंथि। नेक्स्ट question कि पीयूष ग्रंथि कहां स्थित होती है? तो आपका आंसर रहेगा मस्तिष्क में। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं, question नंबर 4। question नंबर 4 आपसे पूछा गया है, जहाजों में समय मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? question नंबर चार रिपीट कर रहा हूं, जहाजों में समय मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करें। जितने भी भाई जुड़ चुके हैं सभी को जय Hind. Option A galvanometer, option B bolometer, option C chronometer, option D actiometer. तो इस question का सही जवाब क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। question नंबर चार का राइट आंसर क्या होगा? question नंबर चार का right answer option C chronometer. Chronometer के द्वारा जहाजों में समय मापा जाता है। जहाजों में समय मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? क्रोनोमीटर का। चलिए नेक्स्ट question, question number पांच। question नंबर पांच आपसे पूछा गया है कि सबसे ज्यादा प्रोटीन किसके दूध में पाया जाता है? question नंबर पांच आपसे पूछा गया है सबसे ज्यादा प्रोटीन किसके दूध में पाया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करें। ऑप्शन ए भैंस, ऑप्शन बी गाय, ऑप्शन सी बकरी, ऑप्शन डी भेड़। तो question नंबर पांच का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी आपका सही होगा, भेड़। सबसे ज्यादा प्रोटीन भेड़ के दूध में पाया जाता है। चलिए question नंबर छह देखते हैं। question नंबर छह आपसे पूछा गया है कि मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी है? वेरी इंपॉर्टेंट question है, कई बार ये question रिपीट हो चुका है, Army के एग्जाम में चार से पांच बार रिपीट हो चुका है। मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी है? ऑप्शन आपके सामने है, option A bird flu, option B Ranikhet, option C coccidiosis, option D अफरा रोग। तो question नंबर छह का राइट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी है? question नंबर छह का right answer option B Ranikhet. मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी है? रानीखेत। अब आपके एग्जाम में question पूछा जाता है कि रानीखेत बीमारी का संबंध किससे है? चार ऑप्शन मिलेंगे, आपको देखना है ऑप्शन मुर्गियां। आपको जो मुर्गियां ऑप्शन मिलेगा वो आपका सही होगा। रानीखेत बीमारी का संबंध किससे है? मुर्गियों से है। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं। question नंबर सात। question नंबर सात आपसे पूछा गया है ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? question नंबर सात, ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑप्शन ए बांध निर्माण से, ऑप्शन बी दुग्ध विकास से, ऑप्शन सी भीड़ नियंत्रण से, ऑप्शन डी बाढ़ नियंत्रण से। तो इस question का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका सही होगा, दुग्ध विकास से। ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? दुग्ध विकास से है। चलिए नेक्स्ट question में चलते हैं। question नंबर आठ। question नंबर आठ आपसे पूछा गया है कि प्रथम एंटीबायोटिक की खोज किसने की थी? question नंबर आठ वेरी इंपॉर्टेंट question है, प्रथम एंटीबायोटिक की खोज किसने की थी? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करें। Option A W Fleming, option B C Waksman, option C Louis Pasteur, option D A Fleming. तो इस question का राइट आंसर होगा option D Alexander Fleming. Option D Alexander Fleming. प्रथम एंटीबायोटिक की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। अब एक इंपॉर्टेंट question ये पूछा जाता है कि प्रथम एंटीबायोटिक कौन सी है, तो आपका आंसर रहेगा पेनिसिलिन। पेनिसिलिन की खोज किसने की?
अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। आपसे question क्या-क्या पूछे जा सकते हैं? पहला question ये पूछा जा सकता है कि प्रथम एंटीबायोटिक की खोज किसने की, तो आपका आंसर रहेगा Alexander Fleming, A Fleming. Next question कि प्रथम एंटीबायोटिक कौन सी है, तो आपका आंसर रहेगा पेनिसिलिन। जो प्रथम खोजी गई एंटीबायोटिक थी उसका नाम क्या था? पेनिसिलिन। अब question ये भी पूछा जा सकता है कि पेनिसिलिन की खोज किसने की, तो भी आपका आंसर क्या रहेगा? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं, question नंबर नौ। Question नंबर नौ आपसे पूछा गया है एंगस्ट्रोम क्या मापता है? ऑप्शन ए आवर्ती, ऑप्शन बी तरंग दैर्ध्य, ऑप्शन सी आवर्तकाल, ऑप्शन डी समय। तो इस question का राइट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। दोस्तों प्रत्येक मॉक टेस्ट सीरीज में पंद्रह question इंक्लूड किए जाते हैं। अगर आप पंद्रह question में से बारह प्लस question सही कर पाते हैं तो आपकी तैयारी ठीक चल रही है। चलिए question नंबर नौ का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका सही होगा, तरंग दैर्ध्य। एंगस्ट्रोम क्या मापता है? तरंग दैर्ध्य को मापता है। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं, question नंबर दस। Question नंबर दस आपसे पूछा गया है निम्न में से अदिश राशि कौन सी है? दोस्तों ऐसा question अक्सर आपके एग्जाम में पूछा जाता है, निम्न में से अदिश राशि कौन सी है। अदिश राशि का मतलब क्या होता है? जिसमें परिमाण होता है लेकिन दिशा नहीं होती, उसे क्या कहते हैं? अदिश राशि। अब आपसे यह पूछा गया है कि इनमें से कौन सी अदिश राशि है। ऑप्शन ए चाल, ऑप्शन बी दूरी, ऑप्शन सी द्रव्यमान, ऑप्शन डी ये सभी। तो इस question का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी आपका सही होगा, ये सभी, चाल, दूरी और द्रव्यमान, ये तीनों ही अदिश राशि हैं। आपको याद रखना है अदिश राशि कौन-कौन सी हैं और सदिश राशि कौन-कौन सी हैं। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं, question नंबर ग्यारह। Question नंबर ग्यारह आपसे पूछा गया है कॉस्मिक किरणों की खोज किसने की। Question नंबर ग्यारह रिपीट कर रहा हूं, कॉस्मिक किरणों की खोज किसने की। Option A Bruno Rossi, option B Robert Watson, option C Victor Hess ने, ऑप्शन डी न्यूटन। तो question नंबर ग्यारह का राइट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कर दें, कॉस्मिक किरणों की खोज किसने की। Question नंबर ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी आपका सही होगा, विक्टर हेस ने। किसने की थी? विक्टर हेस ने कॉस्मिक किरणों की खोज की थी। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं, question नंबर बारह। Question नंबर बारह आपसे पूछा गया है आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट question, काफी बार ये question रिपीट हुआ है। आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करें। Option A Theophrastus, option B Lavoisier, option C अरस्तु, ऑप्शन डी न्यूटन। तो इस question का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका सही होगा, लेवाइसिए। दोस्तों लेवाइसिए का एक और नाम भी जाना जाता है, वो भी आपको ध्यान रखना है। लेवाइसिए को कहते हैं लेवोजियर। क्या कहते हैं? लेवोजियर भी कई बार एग्जाम में लिखा आता है। चलिए नेक्स्ट question देखते हैं, question नंबर तेरह।
question number तेरह आपसे पूछा गया है, वह पदार्थ जिनका प्रतिरोध शून्य हो उन्हें क्या कहते हैं? जिन पदार्थों का प्रतिरोध शून्य होता है उन्हें क्या कहते हैं? ऑप्शन ए चालक, ऑप्शन बी कुचालक, ऑप्शन सी अर्धचालक, ऑप्शन डी अतिचालक। question नंबर तेरह का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट करें। वह पदार्थ जिनका प्रतिरोध शून्य हो उन्हें क्या कहते हैं? तो इस question का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी आपका सही होगा अतिचालक। अतिचालक किसे कहते हैं? उन पदार्थों को कहते हैं जिनका प्रतिरोध क्या होता है? शून्य होता है। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं। question नंबर 14 आज की क्लास का सेकंड लास्ट question आपके सामने आ चुका है। टांका किन दो धातुओं का मिश्रण है? question नंबर 14 आपसे पूछा गया है कि टांका किन दो धातुओं का मिश्रण है। ऑप्शन ए सीसा और टीन, ऑप्शन बी जस्ता तथा तांबा, ऑप्शन सी जस्ता तथा टीन, ऑप्शन डी सीसा तथा जस्ता। तो question नंबर 14 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए आपका सही होगा, सीसा तथा टीन का मिश्रण क्या है? टांका। चलिए नेक्स्ट question पर चलते हैं। question नंबर 15 आपसे पूछा गया है, ई बराबर एम सी स्क्वायर का सिद्धांत किसने दिया? इंपॉर्टेंट question है, ई बराबर एम सी स्क्वायर का सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करें। Option A Faraday, option B Einstein, option C Newton, option D इनमें से कोई नहीं। तो इस question का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका सही होगा Einstein. E equal to M C square का सिद्धांत किसने दिया था? आइंस्टीन ने दिया था। तो दोस्तों आज के ये मॉक टेस्ट सीरीज आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओगे। और 15 प्लस question में से आपके कितने question सही हुए हैं? अगर आप 12 प्लस question सही करते हैं तो आपकी तैयारी बेहतरीन चल रही है। जिस भी भाई के 12 प्लस question सही हैं वे अपना नाम कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप भी Army ki tyari करते हैं और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पास में जो घंटी का निशान है इसे जरूर दबा लें। इस घंटी के निशान के लिए क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि जैसे मेरी भी कोई भी क्लास अपलोड हो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओगे। और अगर आप Army bharti से संबंधित नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो seven three double zero one double three one double zero मेरे व्हाट्सएप नंबर है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।